नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में लग सकता है संपूर्ण लॉकडाउन। कोरोना वायरस की चेन को तोड़ने के लिए संपूर्ण लॉकडाउन की तरफ झारखंड सरकार कदम बढ़ा सकती है। बता दें, सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने रविवार को ऐसे संकेत दिए। पार्टी के महासचिव सुप्रीमो भट्टाचार्य ने कहा कि कई राज्यों ने कोरोना की चेन को तोड़ने के लिए संपूर्ण लॉकडाउन लागू किया है। ऐसे में जरूरी है कि हम भी इसके लिए तैयार रहें। उन्होंने कहा कि देश की स्वास्थ्य व्यवस्था पर प्रख्यात medical research journal the Lancet ने सवाल उठाए हैं। पत्रिका ने संपादकीय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कार्यशैली को लेकर कड़ी टिप्पणी की है। अनुमान लगाया गया है कि भारत में इस वर्ष एक अगस्त तक इस महामारी से 10 लाख लोगों की मौत हो जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के पलामू, गोड्डा, गढ़वा, दुमका, देवघर और पाकुड़ जिले के कुछ भागों में हल्के दर्जे के मेघ गर्जन और बारिश के साथ वज्रपात की आशंका है। ऐसे में घर से निकलते वक्त सावधान रहे। किसान भाई भी एहतियात बरते। आपको बता दें कि शनिवार को रांची जिले के इटकी प्रखंड क्षेत्र में आंधी के साथ भारी बारिश हुई। इस दौरान करीब आधा घंटा तक छोटे बड़े ओले भी गिरे। प्रवासी श्रमिकों की कोरोना से मौत पर मिलेंगे डेढ़ लाख रुपए। राज्य सरकार प्रवासी श्रमिकों के निधन पर उनके आश्रितों को सहायता राशि उपलब्ध कराएगी। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren के निर्देश पर श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग इसका प्रस्ताव तैयार कर रहा है। प्रवासी मजदूरों के निधन पर आश्रितों को डेढ़ लाख रुपए तक सहायता राशि मिल सकती है। प्रवासी मजदूरों के दूसरी राज्यों में निधन होने पर मुआवजा देने का प्राविधान पहले से है। इसके तहत निबंधित प्रवासी मजदूरों को डेढ़ लाख तथा बिना निबंधित प्रवासी मजदूरों को एक लाख रुपए सहायता राशि देने का प्रावधान है। वहीं किसी दुर्घटना में दिवंगत की स्थिति में पचहत्तर हजार तथा पचास हजार रुपये दिए जाते हैं। किसानों को मुआवजा देंगे Hemant Soren. राज्य सरकार ओलावृष्टि की वजह से हुए फसलों के नुकसान की भरपाई करेगी। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने आदेश दिया है कि सारे जिला उपायुक्त फसलों के नुकसान का आकलन कर एक सप्ताह के भीतर किसानों को मुआवजा देने की दिशा में कार्रवाई करें। उन्होंने कहा कि इस संबंध में जरूरी आदेश निर्गत किए जा रहे हैं। गौरतलब है कि ओला गिरने की वजह से राज्य में किसानों की फसलों का भारी नुकसान होने की खबर आई है। इसका संज्ञान लेते हुए मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश जारी किया है। सीबीएसई बारहवीं बोर्ड के छात्रों को आज से बड़ा मौका। सीबीएसई बोर्ड के छात्रों के लिए बड़ी खबर है। बता दें, आज से उनके लिए अपना वार्षिक काउंसलिंग प्रोग्राम की शुरुआत हो रही है। बता दें, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने नौवीं कक्षा से लेकर बारहवीं कक्षा तक के छात्रों के लिए Dost for life counselling app launch किया है। इसके जरिए छात्र मानसिक अवसाद को एक झटके में एक्सपर्ट की राय के साथ दूर भगा सकते हैं। वहीं सीबीएसई बारहवीं बोर्ड के छात्रों के लिए बहुत उपयोगी माना जा रहा है।
झारखंड पारा शिक्षकों के लिए सीएम हेमंत ने लिया महत्वपूर्ण निर्णय। मुख्यमंत्री hemant soren ने झारखंड के पारा शिक्षकों के लिए प्रस्तावित कल्याण कोष को लेकर आवश्यक प्रक्रिया पूरी कर उसे मूर्त रूप देने के निर्देश स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को दिए हैं। साथ ही शिक्षक नियुक्ति नियमावली को भी अंतिम रूप देने के लिए कहा है ताकि शिक्षकों की नियुक्ति शीघ्र शुरू की जा सके। विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने मुख्यमंत्री के इस निर्देश की जानकारी माध्यमिक व प्राथमिक शिक्षा निदेशक को देते हुए इस पर आवश्यक कार्रवाई शीघ्र करने के लिए कहा है। मदर्स डे पर सीएम हेमंत ने लिखा, माँ खुद में ही पूरी संसार है, सभी माताओं को अभिनंदन। मदर्स डे यानी माँ का दिन वैसे तो हर दिन माँ के लिए समर्पित है, लेकिन आधुनिकीकरण ग्लोबल होती दुनिया ने माँ से प्यार जताने के लिए एक दिन तय कर दिया है। बता दें, मई माह के दूसरे रविवार को पूरे विश्व में मदर्स डे मनाया जाता है। इस मौके पर लोग अपनी माँ के प्रति प्यार को जता रहे हैं। इसी क्रम में झारखंड के मुख्यमंत्री सहित कई नेता भी पीछे नहीं हैं। बता दें, मुख्यमंत्री hemant soren ने इंटरनेट मीडिया पर मां की फोटो के साथ लिखा है, मां खुद में ही पूरी की पूरी संसार है। मदर्स डे के अवसर पर सभी माताओं का अभिनंदन। बता दें, मुख्यमंत्री ने इस बहाने सभी माताओं का भी अभिनंदन किया। कोरोना की तीसरी लहर, देश के कई वैज्ञानिकों और चिकित्सा विशेषज्ञ कोरोना की तीसरी लहर आने की चेतावनी दे रहे हैं। बता दें, भारत सरकार के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार प्रोफेसर के विजय राघवन ने भी सचेत कराते हुए कहा है कि कोरोना वेरिएंट में बदलाव के चलते इसकी तीसरी लहर भी आएगी। कई देशों में तो कोरोना की चौथी लहर तक आ चुकी है। हालांकि देश में कोरोना की तीसरी लहर कब तक आएगी, इस पर अभी स्पष्ट रूप से कुछ नहीं कहा गया है। 16 मई तक न्यायिक कार्य नहीं करेंगे राज्य के वकील। कोरोना संक्रमण के मद्देनजर राज्य के वकील अब 16 मई तक किसी भी अदालती कार्य में शामिल नहीं होंगे। बता दें, वर्चुअल और फिजिकल किसी भी माध्यम से कोर्ट में शामिल नहीं होंगे। किसी भी न्यायिक कार्य के लिए वकीलों को न्यायालय कक्ष में जाने पर रोक रहेगी। झारखंड हाई कोर्ट में सिर्फ कोरोना से संबंधित मामलों में ही वकील शामिल हो सकते हैं, वह भी ऑनलाइन। बता दें, रविवार को झारखंड राज्य बार काउंसिल की बैठक में यह निर्णय लिया गया। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए झारखंड बार काउंसिल 19 अप्रैल से ही वकीलों को अदालती कार्य से खुद को अलग रखने का आदेश दिया है। पहले यह रोक 19 से 24 अप्रैल तक थी, फिर इसे बढ़ाकर 9 मई तक कर दिया गया था। अब यह 16 मई तक वकील न्यायिक कार्य नहीं कर सकेंगे। झारखंड में इकतालीस सौ उनहत्तर नए केस मिले हैं। झारखंड में संतानवे की मौत हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अंठावन हज़ार आठ सौ सात है। वहीं कुल मौत की संख्या अड़तीस सौ तिरपन है। बता दें, भारत में तीन लाख छियासठ हज़ार तीन सौ सत्रह नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख छियालीस हज़ार एक सौ छियालीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सैंतीस लाख इकतालीस हज़ार तीन सौ अड़सठ है। भारत में तीन लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ अस्सी मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी चौंसठ सौ साठ मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में इकतालीस सौ उनहत्तर नए केस मिले हैं, जो बोकारो से एक सौ बानवे, चतरा सैंतीस, देवघर दो सौ अस्सी, धनबाद पैंसठ, दुमका चौवन, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ बासठ, गढ़वा छियानवे, गिरिडीह एक सौ छत्तीस, गोड्डा चौंसठ, गुमला अठासी, हजारीबाग दो सौ सैंतालीस, जामताड़ा एक सौ पच्चीस, खूंटी दो सौ चौबीस, कोडरमा दो सौ साठ, लातेहार एक सौ उनतीस, लोहरदगा तिहत्तर, पाकुड़ छः, पलामू एक सौ ग्यारह, रामगढ़ दो सौ चार, रांची सात सौ उनासी, साहिबगंज छप्पन, सरायकेला पचपन, सिमडेगा छियासी, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ चालीस मरीज मिले हैं। बता दें झारखंड में संतानवे मरीज की मौत हुई है, जिसमें रांची से तैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम ग्यारह, धनबाद छः, बोकारो पाँच, देवघर, हजारीबाग, रामगढ़, कोडरमा में चार चार, गिरिडीह में तीन, पलामू में दो, दुमका, गोड्डा, गुमला, जामताड़ा, खूंटी, लातेहार, साहिबगंज, सरायकेला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम और लोहरदगा में एक एक मरीज की मौत हुई है। झारखंड में स्वस्थ हुए चौंसठ सौ साठ मरीज इस प्रकार हैं। बोकारो चार सौ उनतीस, चतरा दो सौ नवासी, देवघर एक सौ उनासी, धनबाद एक सौ पच्चीस, दुमका एक सौ पचास, पूर्वी सिंहभूम सात सौ बत्तीस, गढ़वा चौंतीस, गिरिडीह एक सौ संतावन, गोड्डा इकतालीस, गुमला दो सौ चार, हजारीबाग पाँच सौ तेईस, जामताड़ा एक सौ छियालीस, खूंटी एक सौ तेरह, कोडरमा छः सौ चौरासी, लातेहार आठ, लोहरदगा एक सौ तीस, पाकुड़ साठ, पलामू चार सौ एक, रामगढ़ एक सौ उनचास, रांची ग्यारह सौ तीन, साहिबगंज तैंतालीस, सरायकेला एक सौ तेरह, सिमडेगा तीन सौ एक, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ संतावन मरीज स्वस्थ हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने जीवन धारा सेवा का उद्घाटन किया। झारखंड प्रांतीय मारवाड़ी युवा मंच के जीवन धारा सेवा कार्यक्रम में ऑक्सीजन सिलेंडर सुविधा रविवार को आरंभ हुआ। बता दें राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने सुविधा व्यवस्था का उद्घाटन किया। इसके साथ ही राज्य में मंच की सभी शाखा को ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध कराया गया। उपलब्ध सिलेंडर कोरोना संक्रमितों की प्राण रक्षा में उपयोग में लगाया जाएगा। पुणे से प्रवासी श्रमिकों को लेकर आज आएगी स्पेशल ट्रेन। सोमवार को ट्रेन संख्या जीरो चौदह उनहत्तर पुणे हटिया एक ट्रिप वाली स्पेशल ट्रेन रांची पहुंचेगी। बता दें इस ट्रेन में झारखंड के प्रवासी मजदूर आ रहे हैं। यह ट्रेन शाम चार बजकर पचपन मिनट हटिया स्टेशन पर पहुंचेगी। इस ट्रेन में स्लीपर के दो कोच, सामान्य श्रेणी के नौ, द्वितीय श्रेणी स्लीपर के आठ कोच और एसी थ्री टियर के दो कोच मिलाकर कुल इक्कीस कोच हैं। रूपा तिर्की की मौत मामले में सड़क पर उतरे लोग। साहेबगंज की महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत का मामला अब दिन पर दिन तूल पकड़ रहा है। बता दें इसी दौरान रविवार को आदिवासी छात्र संघ सहित अन्य संगठनों ने मौत के मामले की cbi जांच के लिए अल्बर्ट एका चौक पर कैंडल मार्च निकाला। अलग अलग जगहों पर प्रदर्शन के दौरान लोगों ने cbi जांच की मांग की। लोगों का कहना है कि रूपा तिर्की की हत्या है या आत्महत्या नहीं। लोगों ने रूपा तिर्की को न्याय दो पोस्टर लेकर प्रदर्शन किया। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने उन सभी दिवंगत मीडिया कर्मियों के परिजनों को अति शीघ्र पाँच पाँच लाख की अनुग्रह राशि देने का आग्रह राज्य सरकार से किया है, जिनका निधन कोरोना काल में हुआ है। बता दें पूर्व मुख्यमंत्री ने राज्य के 18 से अधिक मीडिया कर्मियों की कोरोना काल में हुई मौत पर गहरी चिंता प्रकट करते हुए रविवार को कहा कि पत्रकारों के प्रति सरकार की असंवेदनशीलता और गैर जिम्मेदाराना रवैया के कारण लगातार पत्रकारों की मौत हो रही है। धन्यवाद।